4, 3, 2, 1, max, high student कैसे हैं आप देखिए आज हम क्वेशन करने जा रहे हैं 2 that 2 root 3 plus 3 sin x plus 2 root 3 cos x जो है वो कहां लाए करता है between this and this तो है इसके maximum value यह है और minimum value यह है यह question एक MTR question students एक particular trick से ही होता है और कोई तरीका नहीं है इस question को करने का तो देखिए हम जाता है कि maximum minimum values को क्या formula आता है हम इसके coefficients के square को आड़ करके square करके root ले ले लेता है तो अगर हम इसका square करके root लेंगे तो यह जाएगा देखिए sin का plus 3 का whole square plus 2 root 3 का whole square यह होती है मेरी root की जो negative value आ जाएगी उसको लिख दूगा minimum value और root की maximum value आ जाएगी हो जाएगी मेरी maximum value positive में है अगर मैं इसको simplify करूंगा स्कूर्ट तो कुछ तरीक से हो जाएगा देखिए 2 root 3 plus square plus 3 12 अब इसके अदरा इसको square identity मिनाने की कोशिश करें तो हम देख रहे है कि यह इस फॉर्म में तो नहीं बन रही है तो अगर मेरे को इस फॉर्म का हल्का फुलका प्या लेडिया चाहिए तो कैसे होगा देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि 33 को breaker की 15 plus 12 plus 6 plus 12 root 3 लिखता हूं ऐसा ऐसा मैं इसलिए कि 33 को breaker की term मैं ऐसे लिखा क्योंकि यह वाली जो चीज है यह जो फिफटीन है रूट फिफटीन को फिफटीन को बिल्कुल लिखता हूं और 12 को क्या लिख सकता हूं तो मेरा चोता हो थै तो मेरा चोता हो थै कि तो मैं इसके अंदर 12 रूट ऐट लिया और 12 रूट 5 को ही सब्ट्राक można थो देखिए क्या आज़ाएंगा पायक्वाली। प्लस टुब टुवेलूटी और माइनस का सेख्स्टूप्लॉट फाइफ टुब इस तरीकी से मैंने इसको ऐसा से किया ता कि मेरी इडेंटिटी बन जा दैब अब मैं देख रहा हूं कि यह तो मेरी और मॉस्ट का बन गई एक आइडेंटिटी बन गई तो यह जो मेरी आइडेंटिटी बन गई कुछ इस तरीकी से बन गई आप देखेंगे यह और मुस्ट नेग्लिज़िबल वैल्यू में यह ऐवाल को बीच जोटी है इसे चोटी है यह अल्मोस्ट नेलिज़िबल आप चाहें इसकोवर सकते हैं कैसे मैं आपको करके दिखाता हूं अगर यह फेर्ष को आपको शॉल्व अगर इहां प्रण यहां पर यह एक यह ऐगर शब्रस में आ जा जाएगा टाइगा तो इसट प्लेस ट्वाल माईनस पाइव इसकी वैलू तो यह जाएगा 6 प्लस 12 अगर हम इसको माइनस करेंगे तो देखेंगे 3 में से 3 के आप यह बचा 0 और 22 में से 17 जाएगा तो किता बचेगा माइनस का 5 तो यह जाएगा माइनस का 0.50 बच रहा है तो यह जाएगा माइनस 5 तो 6-6 6-6 क्या होता है जीरो यानी यह वाली वैल्यू तो नल है प्लस 15 और जानते है जो यह जानते हैं जो वैल्यु आती है square root करने के बाद अगर इसका positive लेड़ू तो यह तो इसकी क्या हो जाएगी maximum value और अगर इसका negative लेड़ू तो यह हो जाएगी इसकी minimum value तो अगर इसकी maximum और minimum value जाएट मीन्स यह represent करता है कि यह जो मेरा function है यह इन दोनों के बीच में ही lie करता है यह बहुत ही important question था students please इसको अच्छी दरिक जिएगा और भी कुछ doubt हो कुछ भूजना हो तो please do let us know thank you